नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल airforce exam paper में। दोस्तों इस वीडियो में हम लोग airforce y group के लिए रागा के मॉक टेस्ट को सॉल्व करेंगे। और दोस्तों इसमें आपके लिए तीस क्वेश्चन रखे गए हैं जो आपके पैटर्न के आधार पर हैं। आप लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आज आपने कितना स्कोर किया है, क्योंकि दोस्तों आपका एक महीने के बाद आपका एग्जाम है, इसलिए दोस्तों आपके पास बहुत ही कम टाइम बचा हुआ है। तो बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से अपनी तैयारी को जारी रखिएगा और दोस्तों आप डेली वीडियो को देखिएगा, जिससे दोस्तों आपको तैयारी बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आएगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और दोस्तों अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना। देखिए क्वेश्चन नंबर एक, अंकोर वाट कहाँ स्थित है? आपसे क्या पूछा गया है, अंकोर वाट कहाँ स्थित है? तो दोस्तों फटाफट से बताइए इसका राइट आंसर क्या होगा। इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है दोस्तों, कंबोडिया। तो आप याद कर लीजिएगा इसे अगर आपको याद ना हो कि अंकोर वाट कहाँ पर स्थित है, कंबोडिया में स्थित है, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों आपके लिए आ चुका है क्वेश्चन नंबर दूसरा, बहमनी राज्य स्थापित हुआ था। आपसे पूछा गया है कि बहमनी राज्य किस सदी में स्थापित हुआ था। तो दोस्तों इसका राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन नंबर बी, चौदहवीं सदी में, ठीक है, चौदहवीं सदी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पर आ चुका है तीन, निम्नलिखित में से वह इस्पात संयंत्र कौन सा है जिसकी स्थापना द्वितीय योजना के दौरान नहीं की गई थी? तो आपको यहाँ बताना है दोस्तों, यहाँ पर इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, क्या नाम होगा, बोकारो, ठीक है, बोकारो। इसमें लिखा है द्वितीय योजना के दौरान नहीं की गई थी। बोकारो की स्थापना कौन सी योजना के अनुसार की गई थी? पांचवी, ठीक है, पांचवी नहीं चौथी, ठीक है दोस्तों याद करिएगा, चौथी पंचवर्षीय योजना के दौरान बोकारो की स्थापना की गई, ठीक है। बोकारो क्या है, एक कारखाना है। आगे दोस्तों देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है। अगला है नंबर चार, एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? आपसे क्या पूछा गया है, एशिया की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो कौन सी नदी है? यांगत्से, ठीक है, यांगत्से। तो ऑप्शन यहाँ पर सी वाला करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आगे देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आपका है नंबर पाँच। पाँच में दोस्तों अगर आप देखेंगे तो आपको दिख रहा है निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त छः मूल अधिकारों से नहीं है? कौन छः मूल अधिकारों से नहीं है? तो इसमें कौन सा ऐसा है जो मूल अधिकारों में नहीं आता है? यह है आपका ऑप्शन बी, विरोध का अधिकार। ये तो कहीं पर भी नहीं है, ठीक है, विरोध का अधिकार जो है ये तो कहीं पर नहीं है। आपका एक है शोषण के विरुद्ध अधिकार, ये तो है, लेकिन ये विरोध वाला नहीं है, ठीक है। तो ऑप्शन बी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा।
चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर आप देख रहे हैं यहाँ पर नंबर छः, कीट भक्षी पौधे जिस मृदा में उगते हैं उसमें कमी रहती है। मतलब यह है यहाँ पर कि कीट भक्षी पौधे जिस मिट्टी में उगाए जाते हैं उसमें किस चीज़ की कमी होती है। आपसे दोस्तों यहाँ पर पूछा गया है उसमें कमी रहती है नाइट्रोजन की, ठीक है। तो आपका ऑप्शन सी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, नाइट्रोजन की कमी वहाँ पर रहती है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आ चुके हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर सात पर। फटाफट से दोस्तों यहाँ पर देखिएगा आप लोग, ठीक है। सात नंबर क्वेश्चन आपसे कह क्या रहा है, पहले तो समझेंगे इसको। किस देश की शीर्ष शरीयत अदालत ने टेस्ट ट्यूब बेबी को कानूनी दर्जा दे दिया है? तो टेस्ट ट्यूब बेबी को कानूनी दर्जा किसने दिया है? पाकिस्तान ने दिया है, ठीक है। पाकिस्तान की शरीयत अदालत ने दिया है। तो ऑप्शन नंबर सी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, पाकिस्तान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अब दोस्तों यहाँ पर देखिए दिवस आ गया है और आप एक चीज़ याद रखिएगा कि आपके एग्जाम में हो सकता है कि आपके एग्जाम में एक दिवस भी आ जाए, ठीक है। तो ये जितने भी दिवस इंपॉर्टेंट है आप याद करिएगा। और दोस्तों वर्तमान के मुख्यमंत्री, राज्यपाल वगैरह आप इन सबको अच्छे तरीके से कवर करिएगा, ठीक है दोस्तों, क्योंकि दोस्तों ये सभी आपके करंट के क्वेश्चन होते हैं, आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट होते हैं। यहाँ पर आपसे कहा गया है दिवस, ठीक है, मत्स्य पालन, विश्व मत्स्य पालन दिवस कब मनाया जाता है? तो इक्कीस नवंबर, ठीक है। ऑप्शन बी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, इक्कीस नवंबर। इसके बाद दोस्तों देखिएगा आपके लिए क्वेश्चन नंबर नौ यहाँ पर आ चुका है, कॉम्पैक्ट डिस्क से कौन सी तकनीक उपयोग की जाती है? किससे? कॉम्पैक्ट डिस्क। अगर मान लीजिए आपसे कहा है सी डी की फुल फॉर्म क्या होगी, तो कॉम्पैक्ट डिस्क होगी। और दोस्तों आपसे यहाँ कहा गया है कौन सी तकनीक उपयोग की जाती है, तो तकनीक का नाम क्या है? लेजर। तो ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पर ए वाला करेक्ट आंसर होगा, लेजर, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग क्या है, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है दस नंबर, ठीक है। यदि A cube plus B cube बराबर इक्यानवे नाइन्टी वन, तो आपको निकालना है ए प्लस बी, ये भी दे रखा है सात, तो आपको निकालना है ए इंटू बी का मान क्या होगा। दोस्तों इसको निकालने के लिए मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर सिंपल सा तरीका है एक, आप क्या करें, आप इस वाले को उठाएंगे, ठीक है। क्या करेंगे, आप लिखेंगे यहाँ पर ए प्लस बी बराबर सात। आपको करना क्या है, आपको इसका करना है क्यूब, ठीक है। क्या करना है, इसका करना है क्यूब। तो क्यूब खोलेगा, इसे ओपन करिएगा, आपका हो जाएगा A cube plus B cube plus three A B और इंटू आपका होगा ए प्लस बी बराबर सात का घन कितना होता है, तीन सौ तैंतालीस। अब दोस्तों आपको यहाँ पर कुछ देखना है, देखिए क्या देखना है आपको, आपको ये देखना है ये कितना है आपका, ये देखिए कितना है इक्यानवे, तो लिखेंगे ninety one plus three A B into A plus B, ये कितना है, ये आपका है सात, देखिए यहाँ पर सात बराबर तीन सौ तैंतालीस। इतना तो आपके समझ में आ रहा होगा। आगे दोस्तों देखेंगे हम लोग तो आगे हमारा किस टाइप से होगा समझिएगा। यहाँ पर, यहाँ पर आप देखिए इक्यानवे को हम उठा के कहाँ ले जाएंगे, उधर ले जाएंगे, ठीक है, इधर ले जाएंगे। तो आपका यहाँ पर कितना है समझिएगा, सात यहाँ कितना है इक्कीस, तो आपका है इक्कीस, कितना है इक्कीस ए बी बराबर कितना है तीन सौ तैंतालीस माइनस का इक्यानवे, ठीक है। तो आपका बचा कितना इक्कीस ए बी बराबर कितना हुआ तेरह, ते, तीन से एक गया बचा दो, और चौदह से नौ गया बचा पाँच, और यहाँ पर बचा दो सौ, ठीक है, दो सौ बावन।
दो सौ बावन यहाँ बचा हुआ है। अब दोस्तों देखिए इक्कीस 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 बचे चार, इक्कीस दूना बयालीस, तो आपका आया ए इंटू बी कितना आया है बारह। अब दोस्तों ऑप्शन आपका डी वाला करेक्ट आंसर होगा बारह। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको सवाल अच्छी तरीके से समझ में आ गया होगा। अब दोस्तों इसके बाद में आप सभी जानते हैं, चलेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन पर। हमारा क्वेश्चन नंबर दोस्तों कितना आ चुका है यहाँ पर ग्यारह नंबर, ठीक है। अब दोस्तों ग्यारह नंबर सवाल को पढ़िएगा। रामू ने बत्तीस सौ नब्बे का बिल छः परसेंट की छूट लेकर चुकाया, मूल बिल की राशि रुपए में क्या होगी? आपको बताना क्या है, आपको दोस्तों यहाँ बताना है कि मूल बिल मतलब पहले बिल था वो कितने रुपए था। तो दोस्तों इस सवाल को हम लोग कैसे लगाएंगे आपको ये समझना है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिएगा, जब भी कोई वस्तु क्या है, लिखा है कि रामू ने बत्तीस सौ नब्बे रुपये बिल छः परसेंट की छूट लेकर चुकाया, मतलब जब उसे डिस्काउंट दिया गया कितने परसेंट का, छः परसेंट का डिस्काउंट दिया गया। तो देखिए आप जानते हैं कभी भी कोई भी वस्तु हो, चाहे उसका सीपी हो, ठीक है, तो सीपी भी होता है हंड्रेड परसेंट, और इसके साथ दोस्तों अगर एमपी की बात करें यहाँ पर तो वो भी हंड्रेड परसेंट ही हो जाएगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे तो आपको छः परसेंट की छूट मिल रही है, तो इसका मतलब चौरानवे परसेंट रुपये आपको पड़ रहे हैं। और कितने देने पड़ रहे हैं आपको, आपको देने पड़ रहे हैं बत्तीस सौ नब्बे। तो यहाँ पर देखो दोस्तों बत्तीस सौ नब्बे कितने की वैल्यू है, चौरानवे सौ की वैल्यू आपकी है चौरानवे परसेंट की। यहाँ से दोस्तों आप करना क्या है, यहाँ से दोस्तों आपको चौरानवे परसेंट की वैल्यू दे रखी है और सौ के निकाल लिया, ठीक है। तो यहाँ पर हम करेंगे क्या, वही आपको देखना है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों क्या करेंगे, दो से काट लेंगे, ठीक है। दो चक्कू आठ बचा एक, दो सौ चौदह। आप यहाँ पर देखिए देखिए दो सोलह दूनी बत्तीस और दो पैंतालीस आएगा, ठीक है, पैंतालीस बार। अब देखिए क्या करना आपको है, आपको इससे काटना है, ठीक है। आपको करना क्या है, काटना है। देखिए दोस्तों सैंतालीस काटेंगे तो देखिए सैंतालीस जाएगा ये पैंतीस बार। चेक कर लेते हैं दोस्तों हम लोग, सैंतालीस के पैंतीस में गुणा करें कितना आएगा, देखिए पाँच सत्ते पैंतीस का पाँच हासिल लगा तीन, पाँच चौके बीस, तीन हुआ तेईस, और इसके बाद देखिए तीन से इक्कीस का एक हासिल लगा दो, चार तीन बारह, एक चौदह, ठीक है। तो आपका आ रहा है पाँच चार और छः एक, बिल्कुल सही है, ठीक है। आपका कितना आया पैंतीस आएगा। अब आपको करना है क्या, इसमें पैंतीस से गुणा कर देना है, ठीक है। गुणा करें कितना आपका हो रहा है, आपका हो रहा है तीन सौ पचास, ठीक है, जीरो एक लग रहा है, तो आपका आ रहा है पैंतीस सौ। तो दोस्तों ऑप्शन आपका सी वाला करेक्ट आंसर होगा पैंतीस सौ, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग यहाँ पर आ चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों हम लोग देखेंगे इसके लिए क्या करेक्ट हुआ। एक आयताकार बगीचे का क्षेत्रफल तैंतीस सौ बानवे वर्ग मीटर है और उसकी चौड़ाई तिरपन वर्ग मीटर है। बगीचे का परिमाप मीटर में क्या होगा? दोस्तों आप यहाँ पर एक चीज़ देखिएगा, आपको यहाँ पर बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से दिख रहा होगा कि यहाँ पर जो आपका क्षेत्रफल है वो कितना है, आपका एरिया कितना, एरिया आपका है तैंतीस सौ बानवे, ठीक है, मीटर स्क्वायर। और जो आपका चौड़ाई है, चौड़ाई मतलब ठीक है बी कितना आपका है, ये है तिरपन। आपको निकालना क्या, पहले आप निकालेंगे लंबाई, ठीक है, लंबाई निकालेंगे तो लंबाई बराबर क्या होता है, आयत की लंबाई होता है बराबर क्षेत्रफल बटे चौड़ाई। तो मतलब क्या होगा आपका तैंतीस सौ बानवे बटा में आपका चौड़ाई मतलब तिरपन, ठीक है। तो आप इसे काटेंगे तो आपका आंसर निकल जाएगा, आप क्या आएगा आपका, आपके यहाँ पर आएगी लंबाई निकल गई, ठीक है, लंबाई निकल के आएगी यहाँ पर।
तो फटाफट से आप लोग भाग करिएगा यहाँ पर। और लंबाई जो आपकी निकला है कितनी आएगी, आपकी लंबाई यहाँ पर आएगी दोस्तों चौंसठ मीटर, ठीक है। कितनी आएगी, चौंसठ यहाँ पर निकल के आएगी। अब दोस्तों आपको यहाँ पढ़ना है, ठीक है। आगे देखिए दोस्तों क्या पूछा गया आपसे, बगीचे का परिमाप ज्ञात कीजिए। परिमाप के लिए सूत्र क्या होता है, आयत का टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, ठीक है। टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई लिखेंगे, टू इंटू लंबाई कितना आपका है चौंसठ प्लस चौड़ाई कितनी है तिरसठ, ठीक है, तिरपन। तो आप यहाँ पर क्या करेंगे, सबसे पहले जोड़ेंगे यहाँ पर, देखिए दो गुणा चार तीन सात पाँच छः ग्यारह, तो आप यहाँ पर देखें कितना होगा दो सौ चौंतीस, ठीक है, दो सौ चौंतीस मीटर। तो आपका ऑप्शन ए वाला करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर दो सौ चौंतीस मीटर, ठीक है, ऑप्शन ए वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पर आ चुका है बारह नंबर। क्या कह रहा है, बारह सालों में एक निश्चित राशि का दो गुना प्राप्त होता है, एक वर्ष में साधारण ब्याज की परसेंटेज दर क्या होगी। आपको यहाँ क्या बताना है, यहाँ पर दोस्तों आपको बताना है दर, ठीक है। तो दर कैसे निकालेंगे, लिखा है बारह सालों में एक निश्चित राशि का दो गुना प्राप्त होता है, मतलब अगर आपने सौ रुपये लगाए थे, ठीक है, तो आपके रुपये कितने हो गए दो सौ। तो यहाँ पर आपको ब्याज कितना मिल गया है, यहाँ पर आपको ब्याज मिला है सौ रुपये का। तो सौ बराबर मूलधन, मूलधन यहाँ पर कितना है, मूलधन भी आपका एक रुपये था सौ रुपये, गुणे दर निकालनी है, ठीक है। और गुणे समय कितना लगा बारह वर्ष, तो लिखेंगे गुणा बारह बटा में कर देंगे यहाँ पर सौ, ठीक है। तो यहाँ पर हल करेंगे इसे, सौ से आपका सौ कैंसिल होगा, आर निकालेंगे कितना होगा सौ बटा बारह, तो आप देखिए बारह अट्ठे छियानवे हुआ, ठीक है। तो आठ सही छियानवे और कितना हुआ चार बटे बारह, तो यहाँ पर हल करेंगे तो हो जाएगा चार इक्कन चार तिया, तो आपका बनेगा आठ सही एक बटा तीन परसेंट। ऑप्शन नंबर दोस्तों यहाँ पर डी वाला करेक्ट आंसर होगा, आठ सही एक बटा तीन परसेंट, ठीक है। इसके बाद दोस्तों देखिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पर आ चुका है चौथा नंबर, ठीक है। यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि दो संख्याओं में आठ अनुपात सात का अनुपात है, प्रथम में आठ दूसरे में तीन जोड़ देने पर अनुपात आपका कितना हो जाता है, अनुपात आपका दोस्तों यहाँ पर हो जाता है कि चार अनुपात तीन प्राप्त होता है। आपसे क्या कहा गया, तब दोनों संख्याओं का योग क्या होगा। आपसे यहाँ क्या पूछा गया है, योग क्या होगा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए क्या करेंगे हम लोग, यहाँ पर दोस्तों क्या देखना हमें है, सबसे दोस्तों संख्याएं लिख लेनी पहली बार, ठीक है। आपकी संख्या एक हो जाएगी आठ एक्स, एक हो जाएगी सात एक्स, ठीक है। बात समझ रहे आप लोग हैं, एक होगी आपकी आठ एक्स, एक होगी सात एक्स। आपको देखना है पहले में आठ जोड़ने पर दूसरे में तीन जोड़ने पर, तो पहले में आठ जोड़ने पर इसका मतलब आठ एक्स प्लस आठ, दूसरे में तीन जोड़ने मतलब सात एक्स प्लस तीन, और आपको प्राप्त होता है चार बटा तीन, ठीक है। अब आपके इतनी बात तो समझ में आ रही होगी। इसके आगे दोस्तों जैसे हम देखेंगे तो हमें क्या करना पड़ेगा, गुणा, कैंची गुणा करनी पड़ेगी। तो आठ यहाँ पर कितना हुआ आपका हुआ चौबीस एक्स प्लस का आपका चौबीस बराबर सात चौक हुआ अट्ठाईस एक्स प्लस का चार हुआ बारह। अब आपको ये वाला लाना है इधर और आपको ये ले जाना है उधर, ठीक है। तो क्या करेंगे हम लोग, हम करेंगे यहाँ पर देखिए चौबीस से बारह के बचेगा बारह बराबर आपका बचा चार एक्स, ठीक है। तो इस टाइप से सवाल लगाया हमने, तो आपका मान आ गया है तीन, तो आपका एक्स कितना आ गया है तो यहाँ पर आपका एक्स निकल के आ गया है तीन। आपको निकालना क्या था, दोनों संख्याओं का योग, योग कितना होगा आठ सात पंद्रह एक्स, तो पंद्रह गुणा तीन तो कितना होगा दोस्तों यहाँ पर आपका, यहाँ पर दोस्तों राइट आंसर आएगा पैंतालीस। तो दोस्तों ऑप्शन नंबर आपका सी वाला करेक्ट आंसर होगा पैंतालीस। ठीक है दोस्तों, ऑप्शन सी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा पैंतालीस। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको जितने भी यहाँ पर सवाल हैं सभी बहुत अच्छी तरीके से समझ में आ रहे होंगे। इसके बाद दोस्तों हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। क्वेश्चन नंबर दोस्तों आपके लिए आ चुका है सोलह नंबर, पंद्रह नंबर। ठीक है, पंद्रह दोस्तों क्या कहना सवाल पढ़िएगा पहले इसे, उसके बाद में करेक्ट आंसर का करिएगा। यदि भाजक भागफल का ग्यारह गुना और शेष का दो गुना और शेष बाईस है तो भाज्य ज्ञात कीजिए। यहाँ पर आपको दे क्या रखा है, पहले आप सवाल को फिर से पढ़िएगा एक बार। ठीक है, सवाल में आपसे कह रहा है कि भाजक जो है, भाजक वो भागफल का ग्यारह गुना है और शेष फल का दो गुना है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं हम लोग, ठीक है, लिख लेते हैं। यहाँ पर क्या लिखेंगे हम, लिखेंगे दोस्तों भाजक बराबर, भाजक क्या है ग्यारह गुणा भागफल, ग्यारह गुणा भाग, ठीक है, और भागफल नहीं लिखा, सिर्फ भाग लिख दिया यहाँ पर, कोई बात नहीं है। और इसी प्रकार दोस्तों आपका जो भाजक है वो क्या है, वो है बराबर शेष फल का दो गुना, मतलब दो गुणा शेष। अब आप यहाँ बात समझिए, यहाँ पर शेष फल आपको देखा है बाईस, तो हम क्या करेंगे, आप लिखेंगे दो गुणा बाईस, तो आपका कितना निकल गया, आपका निकल गया चवालीस। तो आपका भाजक कितना हो गया, भाजक हो गया चवालीस। अब यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो आपको यहाँ भाजक दे रखा है, तो भाजक आपका है चवालीस निकल के आ चुका है, तो यहाँ पर आपको कितना लिखना है चवालीस, तो लिखने बराबर चवालीस। यहाँ से काट देंगे तो ग्यारह एक ग्यारह चौक चवालीस, तो आपका यहाँ से आपका भागफल कितना आ गया चार। यही आपको समझ आ गया होगा, भागफल कितना दोस्तों आपका यहाँ पर आ चुका है चार। अब आपसे कहा गया भाज्य निकालिए, सो देखिए क्या होता है, भाज्य होता है बराबर, भाज्य क्या होता है भाजक गुणा भागफल, ठीक है, भागफल और प्लस शेषफल, ठीक है। तो हम फल नहीं सिर्फ हम लिख रहे हैं भाग शेष, कोई दिक्कत नहीं यहाँ पर है। भाजक आपका कितना है चवालीस गुणा भागफल कितना है चार प्लस शेषफल कितना है बाईस। तो चवालीस चक्कू दोस्तों यहाँ पर करना आपको है, कितना होगा चार चक्कू सोलह का छः यहाँ से लगाया, चार चौक सोलह सत्रह मतलब एक सौ छिहत्तर होगा, प्लस करेंगे बाईस तो आपका आंसर आएगा एक सौ अट्ठानवे। ऑप्शन देखिए दोस्तों यहाँ पर ए वाला करेक्ट आंसर होगा एक सौ अट्ठानवे, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर आ चुके हैं, क्वेश्चन नंबर सोलह पर। यहाँ पर दोस्तों हम देखेंगे कि यहाँ पर सवाल क्या कह रहा है, दो संख्याओं का महत्तम समाबलतक का मतलब होता है मासा, मासा है छियानवे और लासा है बारह सौ छियानवे, एक संख्या आठ सौ चौंसठ है, दूसरी निकालनी है। आप सभी को पता है क्या होता है, सूत्र होता है संख्याओं का गुणनफल, ठीक है, संख्याओं का गुणनफल बराबर क्या होता है लासा, ठीक है, और गुणा होता है मासा, ये होता है सूत्र आपका। आप करेंगे क्या, आप लिखेंगे यहाँ पर कि संख्याओं का गुणनफल मतलब होगा एक्स गुणा आठ सौ चौंसठ बराबर मासा गुणा लासा, ठीक है, इस प्रकार से आपका होगा। तो आपका यहाँ पर जो होगा होगा देखिए कितना होगा यहाँ पर छियानवे गुणा एक सौ मतलब बारह सौ छियानवे और बटा में होगा आपका होगा आठ सौ चौंसठ। और इसको काटेंगे आप तो आपका एक्स का मान निकल के यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो फटाफट से इसे काटिएगा और आपका एक्स का मान जो निकल के आएगा देखेंगे यहाँ पर क्या आएगा हमारा, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों देखिए कैसे काटेंगे, सबसे पहले हम लोग चार से काट लेते हैं, ठीक है, चार से काट लेते हैं। तो यहाँ पर देखिएगा देखो दोस्तों आठ से कट जाएगा, ठीक है, ये वाला आठ से कट जाएगा, तीन अंक आठ से कट जाए, आठ एक आठ जीरो, आठ आठ चौंसठ, ठीक है, आठ जगह आया, आठ से काटिएगा, आठ एक आठ बजा कितना चार हो गया उनचास, उनचास दोस्तों आपका यहाँ पर आ चुका है। अब इसे आठ से काटना है तो आठ छंग अड़तालीस बचा एक, आठ दूनी सोलह, तो आपका आ गया एक सौ बासठ। अब दोस्तों इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, ठीक है, इसके बाद में देखना है अठारह छंगा एक सौ आठ, अठारह नेमा एक सौ बासठ, तो यहाँ पर नौ आ गया है। अब छः से काटेंगे दोस्तों, देखिए छः कन छः, छः कन छः, छः छः छत्तीस, तो आपका आ गया सोलह नेमा एक सौ चौवालीस, तो आपका आएगा ऑप्शन नंबर डी वाला करेक्ट आंसर होगा एक सौ चौवालीस, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन डी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा एक सौ चौवालीस। इसके बाद दोस्तों देखिएगा क्वेश्चन नंबर आपके लिए आ चुका है सत्रह नंबर, श्रेणी को पूरा करें। अब आपको श्रेणी को पूर्ण करना है, यहाँ पर देखिएगा आपको दिख तो रहा होगा अच्छे तरीके से। यहाँ पर दोस्तों आपको श्रेणी को क्या करना है, पूर्ण करना है। देखिए दोस्तों पूरा करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा यहाँ पर, इस बात को आप समझिएगा। यहाँ पर हम यहाँ पर करेंगे क्या, यहाँ पर दोस्तों देखिए डबल ए लिखा है तो हम डबल बी कर देते हैं, ठीक है, कोई समस्या होगी, कोई भी समस्या नहीं होगी, डबल ए डबल बी कर दिया। अब देखिए दोस्तों यहाँ पर ट्रिपल बी है तो इससे पहले हम ए लिख लेंगे तो होगा ट्रिपल ए ट्रिपल बी हो जाएगा, ये भी कोई समस्या नहीं है। यहाँ पर दोस्तों हम लिख लेंगे ए तो हो जाएगा चार बार और बी ये भी हो जाएगा चार बार। तो आपको बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से यहाँ पर दिख रहा होगा कि देखिए दो बार ए दो बार बी, तीन बार ए तीन बार बी, चार बार ए चार बार बी, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका हो सकता है, कोई समस्या नहीं होगी। तो आपका जो आंसर आएगा आपका अब बी ए ए बी, तो बी ए ए बी मतलब ऑप्शन नंबर आपका बी वाला ही करेक्ट आंसर होगा, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन है बी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, देखिएगा यहाँ पर आ चुके हैं क्वेश्चन नंबर अठारह पर। यहाँ पर क्या है, ठीक है, लिखा है चार तीन एक सौ चौवालीस, ग्यारह नौ नौ अट्ठानवे सौ एक और पंद्रह छः, तो आपको निकालना है। दोस्तों फटाफट से वीडियो को पॉज करिएगा, पहले तो अपने दिमाग से सोचिएगा, ठीक है, कि यहाँ पर क्या हो सकता है, कौन सा लॉजिक कौन सा तरीका लगा है, ठीक है, उस तरीके को पहचानिए, क्योंकि दोस्तों अगर आपने लॉजिक पहचान लिया तो सवाल बहुत ही जल्द लग जाएगा, और गलती गलती जल्दी के चक्कर में तो आपका सवाल गलत हो जाएगा, फिर दोस्तों आपको बहुत टाइम लगेगा। तो आपको वीडियो को रोकना है और पहले सोचना है, ठीक है, कि इसके लिए क्या सही हो सकता है, कौन सा लॉजिक लग सकता है। दोस्तों देखिएगा यहाँ पर, यहाँ पर अगर दोस्तों क्या करें, चार गुणा तीन कर दें तो कितना होगा दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा चार तिया बारह, और दोस्तों यहाँ आ गया बारह, बारह का स्क्वायर कितना होता है एक सौ चौवालीस। तो दोस्तों यहाँ पर बिल्कुल सही मेरा लॉजिक लगा हुआ है, ग्यारह नेमा निन्यानवे और निन्यानवे का वर्ग कितना होता है अट्ठानवे सौ एक, चेक कर लीजिए बिल्कुल सही है। अब आपको करना है कि गुणा करनी पंद्रह छक्का नब्बे और नब्बे करना है स्क्वायर, तो कितना होगा इक्यासी डबल जीरो, इक्यासी सौ, मतलब ऑप्शन नंबर आपका बी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा इक्यासी सौ। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर आपका आ चुका है उन्नीस नंबर। यहाँ पर दोस्तों देखेंगे नीचे दिए गए विकल्पों में संबंधित शब्द ज्ञात कीजिए। संबंधित शब्द आपको दोस्तों यहाँ पर क्या करना है, ज्ञात करना है, ठीक है। तो आप यहाँ पर क्या देखेंगे कि नीचे दिए गए विकल्प संबंधित शब्द ज्ञात कीजिए, गड़गड़ाहट वर्षा, गड़गड़ाहट क्या होती है? वर्षा। अब आपको पता है जब बरसात होती है तो उसमें क्या होता है? गड़गड़ाहट तो होती है, ठीक है, बादल गरजते हैं। तो बरसात होने पर क्या होता है? बादल गरजते हैं। उसी प्रकार दोस्तों क्या होता है कि रात्रि होने पर क्या होता है? अंधेरा हो जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन सी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा। रात्रि होने पर क्या होता है? अंधेरा हो जाता है। तो ऑप्शन सी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर यहाँ पर आ चुका है बीस नंबर आपके लिए। नीचे दिए गए विकल्पों में से संबंधित अच्छी संख्या चुनिए। यहाँ पर दोस्तों आप देखेंगे क्या लिखा हुआ है, टी ए एल ए, ठीक है। यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, एल ए टी ई। आपसे पूछा गया है सी ए एफ ई। इसके लिए दोस्तों क्या पूछा गया है कि क्या होगा इसके लिए, इसके लिए दोस्तों क्या होगा आपसे यहाँ पर ये पूछा गया है। निकालने का तरीका बड़ा सिंपल है। देखिए ए तो अपनी जगह पर आ, ठीक है, टी यहाँ पर आ गया, एल यहाँ पर आ गया और आपका ए बिल्कुल सेम रहा। तो आपको करना क्या, यही करना आपको यहाँ पर है, ठीक है, यही करना है। तो क्या करेंगे, एफ यहाँ पर लाएंगे, ए यहाँ पर लाएंगे, सी यहाँ पर लाएंगे, ई यहाँ पर लाएंगे, F A C E. Option number दोस्तों यहाँ पर ए वाला करेक्ट आंसर होगा, एफ ए सी ई, ठीक है दोस्तों, ऑप्शन नंबर ए वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों आ चुके हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर। यहाँ पर दोस्तों आप सोचिएगा, निम्नलिखित अनुक्रम में गलत पद ज्ञात कीजिए, ठीक है, गलत पद आपको यहाँ पर ज्ञात करना है। यहाँ पर आप देखिए, ठीक है, सही तरीके देखिएगा तैयार बता पाएंगे यहाँ पर। आप देखिएगा, ठीक है, इस टाइप से आपको अच्छी तरह दिख रहा होगा यहाँ पर गलत पद कौन सा है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों आप देखिएगा, जब हम दोस्तों यहाँ से दो से आएंगे चार पर, ठीक है, तो हमें प्लस का दो करना पड़ेगा। बात आपके समझ आ रही होगी। हम क्या किया हमने, हमने दो से आए चार पर, तो हमने क्या किया, दो ऐड कर दिया। इसके बाद दोस्तों आपको क्या देखना है, आपको यहाँ पर आगे देखना है कि चार से आए कहाँ पर, आठ पर, तो प्लस का क्या करना है, चार करना है। आगे भी देखिएगा, ठीक है, आगे दोस्तों हम देखेंगे तो हमने क्या किया है, हम आठ से आए सोलह पर, तो हमने प्लस का आठ किया है। तो यहाँ पर आपको एक बात देख रहे होगे, यहाँ पर दो जोड़ा है, यहाँ पर चार जोड़ा है, यहाँ पर आठ जोड़ा है। इसी प्रकार दोस्तों में करना क्या है, आगे बढ़ना है, ठीक है, आगे बढ़ना है तो आगे बढ़ेंगे। हम कहाँ गए, चार से गए छः पर, तो चार दो कितना होता है, छः होता है, बिल्कुल सही दोस्तों यहाँ पर है। आगे देखिएगा, आठ से गए बारह पर, तो आठ चार बारह होता है, ये बिल्कुल सही है, ठीक है, ये बिल्कुल सही है। पहले दो जोड़ा फिर चार जोड़ा। अब क्या क्या करेंगे, अब की बार दोस्तों आप सभी को पता है क्या करते हैं हम लोग, हम लोग यहाँ पर सोलह से जाएंगे कहाँ पर, छब्बीस पर, और जोड़ेंगे कितना, जोड़ेंगे आठ, सोलह आठ कितना, चौबीस, यहाँ पर कितना आना चाहिए, यहाँ पर आना चाहिए चौबीस, लेकिन दोस्तों है कितना, छब्बीस। दोस्तों यहीं पर इसकी गलती हो गई, ठीक है, यहाँ पर गलत हो गया, यहाँ पर आपका आना चाहिए चौबीस, आपका है छब्बीस, तो ये गलत हो गया आपका, तो यहाँ पर आपका छब्बीस नहीं होना चाहिए। ऑप्शन देख लेते हैं दोस्तों, यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा, ठीक है, ऑप्शन बी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर दोस्तों यहाँ पर आ चुका है बाईस नंबर।
बाईस नंबर को दोस्तों यहाँ पर देख लीजिएगा फटाफट से, लिखा है भाग का तात्पर्य, ठीक है। इस प्रकार तात्पर्य आपको सबके रखे हैं, आपको यहाँ पर इसको हल करना है, ठीक है। तो हल करेंगे दोस्तों हम लोग, लिखा है आठ माइनस, तो लिखेंगे आठ, और माइनस का मतलब क्या है, माइनस का मतलब दोस्तों है आपका, देखिएगा यहाँ पर भाग, तो लिखेंगे भाग दो, भाग का मतलब क्या है, भाग का मतलब दोस्तों है प्लस, तो प्लस का लिखेंगे दस, और प्लस का मतलब क्या है गुणा दो, गुणा का मतलब क्या है प्लस छः। तो इस प्रकार से दोस्तों आपने इतना कर लिया है, ठीक है, इतना तो आप कर सकते हैं। आगे देखेंगे दोस्तों यहाँ पर आपको भाग करना है, यहाँ पर आपको गुणा करनी है, गुणा भाग करने में कोई समस्या नहीं आपको होगी, आसानी से कर सकते हैं। देखिए दो चक्कू हो जाएगा आठ बार चार आएगा यहाँ पर, दस दूना होगा बीस, प्लस का होगा छः, तो आपका टोटल आएगा यहाँ पर निकल गया तीस, जो कि दोस्तों आपको ऑप्शन नंबर यहाँ कहीं पर भी नहीं दिख रहा है। फिर से कितना होगा दोस्तों यहाँ पर, यहाँ पर दोस्तों आप क्या करना है, आपको यहाँ फिर से देखना है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा, यहाँ पर देखना क्या है, लिखा हुआ है गुणा का तात्पर्य। अब दोस्तों यहाँ पर थोड़ा गायब है, ठीक है, सही से पढ़िएगा। यहाँ क्या लिखा है, गुणा का तात्पर्य थोड़ा गायब है, यहाँ पर लिखा है दोस्तों प्लस का तात्पर्य गुणा, ठीक है, आपको दिख गया होगा प्लस का गुणा है। अब गुणा का तात्पर्य जो है वह छूटा है, और हमने क्या लिखा, हमने यहाँ प्लस कर लिया है। अब दोस्तों एक मिनट रुकिए, ठीक है, मैं आपको किताब चेक करके बता रहा हूँ अभी आपको यहाँ पर क्या होगा। तो दोस्तों यहाँ पर आपको पता क्या होगा, यहाँ पर दोस्तों इसमें लिखा हुआ है कि जो गुणा है इसका अर्थ है माइनस। अब आप समझिएगा गुणा का तात्पर्य क्या है, माइनस। अब हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर कर देंगे माइनस, ठीक है, माइनस करेंगे दोस्तों तो यहाँ पर माइनस करना पड़ेगा। और फिर इसके बाद में आपका आंसर गलत होगा ये वाला, आपका हुआ चौबीस, माइनस करेंगे छः, घटाएंगे कितना बचेगा आपका, आपका दोस्तों यहाँ बचेगा कितना, यहाँ आपका बचेगा अठारह, ठीक है। तो ऑप्शन आपका डी वाला आपका करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर अठारह, ठीक है, ऑप्शन डी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा। दोस्तों अगला सवाल है यहाँ पर, यहाँ पर कुछ दिया है, पहले पढ़ लेते हैं इसे, उसके बाद हल करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा नीचे दिए शब्दों का सार्थक क्रम है, सार्थक बताना है, ठीक है। अब देखते हैं, अब दोस्तों यहाँ पर देखिएगा, इसको आपको बताना है सार्थक क्रम इसका कौन सा है। सार्थक क्रम का मतलब यहाँ पर दोस्तों क्या है, सबसे पहले कौन सा आएगा, उसके बाद में कौन सा, उसके बाद में कौन सा, आपको ये चेक करना है यहाँ पर। तो दोस्तों चेक करेंगे, सबसे पहले यहाँ बात करेंगे तो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले शिशु, नवजात शिशु होता है सबसे नंबर एक पर, तो नंबर एक पर आएगा सार्थक में नंबर एक पर शिशु। उसके बाद दोस्तों देखेंगे शिशु के बाद बड़ा होगा बच्चा, क्या बनेगा बालक, तो नंबर दो पर आ जाएगा। उसके बाद किशोरावस्था होती है तो नंबर तीन पर आएगा। फिर प्रौढ़, तो नंबर चार पर आएगा प्रौढ़, और नंबर पाँच पर आएगा आपका वृद्ध। तो आपका जो करेक्ट होगा होगा एक कामा पाँच कामा चार कामा तीन कामा दो, एक पाँच चार तीन दो, ऑप्शन आपका करेक्ट हुआ सी वाला, ठीक है, एक पाँच चार तीन दो। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए यहाँ पर आ चुका है दोस्तों, यहाँ पर देखिएगा, रघु और बाबू जुड़वा है, बाबू की बहन रीमा है, रीमा का पति राजन है, रघु की माँ लक्ष्मी है, लक्ष्मी का पति राजेश है, तदनुसार राजेश का राजन से क्या संबंध है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको क्या चेक करना है ये बात आप समझिएगा।
कह रहा है रघु बाबू कौन है, जुड़वा है। तो क्या लिखेंगे हम लोग, लिखेंगे देखिए रघु है और बाबू, ये दोनों क्या हैं, ये दोनों जुड़वा है, ठीक है, जुड़वा है ये, ठीक है। बाबू की बहन रीमा है, बाबू की बहन कौन है, रीमा, रीमा है बाबू की बहन, ठीक है, बाबू की बहन कौन है, रीमा है। आगे लिखा है रीमा का पति राजन है, रीमा का पति कौन है, राजन, ठीक है, राजन कौन है, रीमा का पति है। आगे दोस्तों देखेंगे तो लिखा है रघु की माँ लक्ष्मी है, रघु की माँ कौन है, लक्ष्मी, तो यहाँ पर लक्ष्मी कौन है, रघु की माँ है, ठीक है। और लिखा है लक्ष्मी का पिता पति राजेश है, लक्ष्मी का पति कौन है, राजेश, तो राजेश कौन है, राजेश है पति। अब आपको यहाँ पर देखना क्या है, ठीक है, अब आपको यहाँ पर क्या चेक करना है वो देखिएगा, राजेश का राजन से क्या संबंध है, राजेश का राजन, राजेश का राजन से क्या संबंध, मतलब राजेश जो है वो राजन का कौन है, आपको ये बताना है। अब आप यहाँ पर देखिएगा रघु, ठीक है, रघु, बाबू और रीमा, इन तीनों की बात करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए बाबू रघु जुड़-, जुड़मा है, बाबू की बहन रीमा है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब इन तीनों की माँ कौन है, लक्ष्मी। बात समझे आप लोग, इन तीनों की माँ है लक्ष्मी और इन तीनों के पिता है राजेश, और रीमा का पति कौन है, राजन। तो आपसे पूछा कौन होगा ये, तो ये कौन होगा उसका पति, उसका पति दोस्तों यहाँ पर होगा आपका करेक्ट डी वाला, ठीक है। राजेश का राजन से क्या संबंध है, इसका मतलब दोस्तों ये हुआ है कि राजेश राजन का कौन है, ठीक है। बात को समझिए, कुछ बच्चे यहाँ पर दामाद कर सकते हैं, लेकिन दोस्तों सुनिए पहले, राजेश का राजन से क्या संबंध है, इसका मतलब है राजेश राजन का कौन है, तो राजेश राजन का ससुर होगा, ठीक है। तो ऑप्शन डी वाला यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर अब आ चुके हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर 25 पर, ठीक है। लिखा है सुनीता अनीता से लंबी है, बात को आप समझ रहे होंगे यहाँ पर, सुनीता अनीता से लंबी है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब सुनीता जो है, ठीक है, क्या है, लंबी है अनीता से। आगे रीना चित्रा से लंबी है, रीना चित्रा से लंबी है लेकिन मीनू से छोटी है। रीना जो है चित्रा से लंबी है, रीना चित्रा से लंबी है, मतलब रीना चित्रा से लंबी है तो इस प्रकार से होगा, लेकिन मीनू से छोटी है तो मतलब मीनू सबसे बड़ी है, ठीक है, यहाँ पर मीनू इस प्रकार से, ठीक है। आगे देखिए, आगे लिखा है दोस्तों कि अनीता चित्रा से छोटी है, अनीता चित्रा से छोटी है, तो अनीता छोटी, चित्रा मतलब चित्रा बड़ी हो गई, तो चित्रा बड़ी है अनीता से। इसके बाद आगे देखेंगे, आगे लिखा है चित्रा सुनीता से लंबी है, चित्रा लंबी सुनीता से, मतलब चित्रा जो है लंबी है सुनीता से। इस प्रकार दोस्तों आपका इतना बन गया है, ठीक है। अब दोस्तों आगे देखेंगे हम लोग, तो आगे देखने के लिए हमें करना क्या पड़ेगा, हम लोग ये वाला नोट कर लेंगे, ठीक है, हम लोग ये वाला नोट कर लेंगे, ये नंबर दो वाला ये उतार लेंगे पूरा। तो हम क्या करें, हम इस, हम लिखेंगे इसे शॉर्टकट में, ठीक है। तो हमने क्या लिख लिया है, हमने यहाँ पर लिखा है, देखो मीनू जो है ये बड़ी है रीना से और ये बड़ी है चित्रा, ठीक है। इसके आगे देखना है, इसके आगे दोस्तों हम देखेंगे, ठीक है, तो आपको ये दिख रहा है ये वाला, ठीक है, ये वाला दिख रहा है, तो आप क्या करेंगे, आप इस वाले को नोट कर सकते हैं, ठीक है। क्या कर सकते हैं दोस्तों आप लोग, आप लोग इसको नोट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन रुकिए एक मिनट, ठीक है, तो आप इसे नहीं, आप नोट करें इसे, ठीक है, तो बात बेहतर रहेगी। तो इसे करेंगे बड़ा बड़ा है सुनीता, ठीक है, और इसमें अगर आप इसको लगाएंगे तो आपका बड़ा होगा यहाँ पर अनीता, ठीक है, इस प्रकार से आएगा। तो आप यहाँ समझ सकते हैं, लिखा है तो सबसे छोटी कौन होगी, आ और आ का मतलब अनीता, तो छोटी कौन होगी, अनीता होगी, तो ऑप्शन बी वाला यहाँ पर राइट आंसर आपको होगा अनीता, ठीक है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर आपका आ चुका है छब्बीस नंबर, इसको देखिएगा यहाँ पर वीक का मतलब आपको देखा है, डब्ल्यू एच ई एन का मतलब आपको देखा है, तो आपको यहाँ पर बताना है एच एन का मतलब क्या होगा। यहाँ पर देखिए डब्ल्यू का मतलब क्या है, पाँच, यहाँ पर डब्ल्यू का मतलब पाँच, तो यहाँ पर आप समझिए इसका मतलब है कि आपको सबके मतलब दे रखे हैं। तो एच का मतलब ढूंढिए, एच यहाँ पर नंबर दो पर है, जिसका मतलब आपको क्या है यहाँ पर स्टार, तो इसका मतलब स्टार हो गया, ठीक है। तो स्टार आपको पहले में दिख रहा है और डी में दिख रहा है, तो आपके दो गलत हो गए। अब आगे देखिए ए, ए का मतलब क्या है, तीन नंबर पर, तीन नंबर पर है नौ, तो इसका आएगा नौ, तो आपको दोनों में दिख रहे हैं। आगे देखिएगा, आगे है एन, एन का मतलब है देखिए लास्ट में, लास्ट में आपका है सात, तो सात, तो आपका ऑप्शन जो करेक्ट होगा वो डी वाला करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन डी वाला दोस्तों यहाँ पर राइट आंसर आपका होगा ऑप्शन डी। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पर, अब आ चुका है क्वेश्चन नंबर सत्ताईस। दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या याद करें, लुप्त संख्या यहाँ पर है, यहाँ पर देखिए पाँच चार दो बराबर अठारह, तो देखिए पाँच और चार कितना हुआ, टोटल कितना हुआ, टोटल होगा नौ, और नौ दूना करें, नौ दूना कितना होता है अठारह, तो बिल्कुल सही है। क्या क्या हमने छः तीन नौ, नौ तीन सत्ताईस, बिल्कुल सही है। तो बारह प्लस चार करना है, ठीक है, सोलह, सोलह तिया करना है ना, गलत हो गया, सोलह एक्स करना है, ठीक है, तो कितना होगा छियानवे, तो देखिए सोलह गुणा एक्स कितना है छियानवे, तो सोलह छः होता है छियानवे, तो आपका एक्स कितना है छः, तो ऑप्शन आपका डी वाला करेक्ट आंसर होगा छः, ठीक है दोस्तों। ऑप्शन कौन सा होगा करेक्ट यहाँ पर, डी वाला। चलिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन पे यहाँ पर देख लेते हैं हम लोग अगले प्रश्न को। निम्नलिखित में से कौन सी आकृति फल लाल कमीज के मध्य सही नहीं पकाती है? देखिए लाल फल, फल क्या होता है, कोई कोई फल होता है पकने के बाद लाल होता है, कमीज, कमीज का रंग भी लाल होता है, तो हम करेंगे यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी वाले को, ठीक है, मतलब बीच वाला होगा लाल, ये इधर कमीज कर देंगे, इधर कर देंगे फल, तो आप बात को समझ पा रहे होंगे। कमीज का रंग भी लाल हो सकता है, फल का रंग भी लाल हो सकता है, और लाल एक कलर होता है, तो उसका मतलब आपका कलर होगा बीच में, आपके दो साइड में लगेंगे, तो ऑप्शन सी वाला यहाँ पर राइट आंसर होगा। उनतीस को देखेंगे, लिखा हुआ है कि उत्तर आकृतियों में से उस उत्तर आकृति चुनिए जो प्रश्न आकृति में निहित है। अब दोस्तों आपको यहाँ पर देखना है, ठीक है, कौन सी आकृति आपको इसमें दिख रही है, तो देखिए फटाफट से यहाँ पर आपको ये वाली आकृति कहाँ पर दिख रही है, ठीक है, तो आप देखेंगे यहाँ पर इसमें देखिए, इसमें इसमें देखिए आप लोग यहाँ पर, तो इस प्रकार सीधी गई, ठीक है। उसके बाद दोस्तों क्या हुआ, ये थोड़ा इधर हुई, इधर हुई, फिर से चली गई, इस प्रकार से चली गई, तो आपका ऑप्शन नंबर जो करेक्ट हुआ डी वाला करेक्ट हुआ, ठीक है, डी वाला आंसर यहाँ पर करेक्ट आंसर होगा।
और दोस्तों लास्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आ चुका है। यहाँ आपको बताना है कि इस आकृति को कौन पूरा करेगी, इस आकृति को कौन पूरा करेगी। दोस्तों इसका उत्तर आपको हमें देना है कमेंट बॉक्स में, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि इसका राइट आंसर क्या होगा। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करिएगा। और दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा।